Hello students, study medium channel में आप सभी का स्वागत है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा छत्तीसगढ़ Bsc नर्सिंग एंट्रेंस एग्जाम का फॉर्म आप कैसे भरोगे, पूरा स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा और पूरी जानकारी मिलेगी एक ही वीडियो में। ये वीडियो देखने के बाद आपका सारा कन्फ्यूज़न दूर हो जाएगा और आप आसानी से खुद से फॉर्म भर सकते हो अपने मोबाइल से या अपने कंप्यूटर से, ठीक है। और कुछ गलतियां हैं जो आपको बिल्कुल भी नहीं करना है, अगर वो गलती करोगे तो आपको पछताना पड़ सकता है। तो अगर ये वीडियो एंड तक देखते हो तो आपको वो गलती मैं करने नहीं दूंगा, ओके। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो सबसे पहले आपको ऑफिशियल वेबसाइट में जाना है और वहाँ पे Bsc नर्सिंग का जो पोर्टल है उसको क्लिक करना है और रजिस्टर करना है। वहाँ पे आपको एक जो रजिस्ट्रेशन आईडी है वो प्रोवाइड किया जाएगा और एक पासवर्ड, ठीक है। तो वो कैसे करना मैं आपको पहले बता देता हूँ। तो पहले आपको रजिस्ट्रेशन का पूरा प्रोसेस बता देता हूँ, ठीक है। तो जैसे ही आप उसको क्लिक करोगे आपके सामने ये इस तरह से फॉर्म खुलेगी, ओके। सबसे पहला ऑप्शन जो रहेगा उसमें रहेगा आपका मोबाइल नंबर वेरिफिकेशन। यहाँ पे आप अपना मोबाइल नंबर डालोगे, ठीक है। वही मोबाइल नंबर डालना जिस पे रिचार्ज हो, क्योंकि उस पे एक ओटीपी आएगी और वो ओटीपी आपको वेरिफिकेशन करना पड़ेगा। यहाँ पे लिख दिया है वेरिफिकेशन, ठीक है। रिचार्ज वाले नंबर को डालना है। उसके बाद यहाँ पे आप फर्स्ट नेम डालना, अपना जो पूरा नाम है उसको इस बॉक्स में डालना है। उसके बाद अगर मिडिल नेम है तो यहाँ पे डालना, नहीं तो इसको छोड़ देना, ठीक है। यहाँ पे देखो स्टार मार्क नहीं है, ठीक है। पहले मैं आपको ये बता दूं कि जिस जिस बॉक्स में आपको स्टार मार्क दिख रही है, ये वाली मार्क, उस बॉक्स को भरना अनिवार्य है। वो बॉक्स आपको भरना ही पड़ेगा, अगर नहीं भरोगे तो वो फॉर्म आपका सबमिट नहीं होगा। और जिसमें स्टार मार्क नहीं है उसको आप नहीं भी भर सकते, कोई दिक्कत नहीं। आप देखो मिडिल नेम में कोई स्टार मार्क है नहीं है, है ना, तो इसको आप छोड़ सकते हैं क्योंकि सबका मिडिल नेम होता नहीं है। तो आपका जैसे कुछ भी नाम हो तो यहाँ पे अपना नाम लिख देना और यहाँ पे अपना लास्ट नेम मतलब टाइटल जो होता है वो आप लिख देना, ठीक है। उसके बाद आपको एक पासवर्ड जनरेट करना है। यहाँ पे आपको एक पासवर्ड लिखना है अपने हिसाब से जो आपको याद रहे, ठीक है। उसमें से आप नंबर भी लगाना, ठीक है, और अल्फा जो वर्ड्स होते हैं वो भी लगाना, जैसे टू थ्री ए बी इस तरह से कुछ लगा देना। ये आपको थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग पासवर्ड बनाएगा और ये आपको याद भी होना चाहिए, ऐसा लगाना, ओके। और वही चीज़ वापस यहाँ पे रिपीट करना है, जो पासवर्ड आपने यहाँ पे लिखा वही पासवर्ड आपने यहाँ पे फिर से एक बार लिखना है। दोनों ही देखो स्टार मार्क है, ठीक है, दोनों जगह पे आपको कंफर्म कर देना है। उसके बाद आगे बढ़ेंगे। उसके बाद आपको क्या करना है, बेसिक इन्फॉर्मेशन देना है। आपका कैंडिडेट का नाम, आपका जो पूरा नाम है वो आपको एक साथ यहाँ पे लिखना है, पूरा नाम। जैसे आपने वहाँ पे फर्स्ट नेम और लास्ट नेम दिया था ना, अब यहाँ पे आपको पूरा नाम एक साथ लिखना है। उसके बाद यहाँ पे जो सिलेक्ट ऑप्शन है इसको सिलेक्ट करना, तो आपको बहुत सारे ऑप्शन दिखेंगे, ठीक है, बहुत सारे ऑप्शन दिखेंगे। रिलेशंस का ऑप्शन, फादर रहेंगे, मदर रहेंगे, ब्रदर रहेंगे, ठीक है, सिस्टर रहेंगे, इस तरह से बहुत सारे ऑप्शन दिखेंगे। तो कोई एक रिलेटिव का ऑप्शन यहाँ पे चूज करना, तो मोस्टली आप सभी फादर चूज करना, ठीक है, यहाँ पे फादर चूज करना और नीचे इस वाले बॉक्स में फादर का नाम लिख देना, ठीक है। ध्यान रहे यहाँ पे अगर फादर चूज कर रहे हो तभी फादर का नाम लिखना, अगर यहाँ पे कुछ और चूज कर रहे हो तो उनका नाम लिखना पड़ेगा, ठीक है। जिसका भी आप यहाँ पे चूज करेंगे उसी का यहाँ पे नाम लिखना पड़ेगा, ओके। उसके बाद नीचे आपको यहाँ पे मदर्स नेम, माता जी का नाम लिखना है, ठीक है। उसके बाद इसको फिर सिलेक्ट करोगे तो आपको ऑप्शन आएगा मेल फीमेल, ठीक है। तो आप अगर फीमेल हो तो यहाँ पे फीमेल भरना, मेल हो तो मेल भरना, आपको यहाँ पे लिखना नहीं पड़ेगा, ऑप्शन रहेगा, आपको बस क्लिक कर देना है तो वो सेट हो जाएगा। उसके बाद सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ डेट ऑफ बर्थ, ये वाली सबसे इम्पॉर्टेंट। इस बॉक्स में डेट ऑफ बर्थ भरना, वही डेट ऑफ बर्थ भरना जो आपके आधार कार्ड में है, जो आपके मार्कशीट में है, ठीक है। अगर आधार कार्ड में कुछ और है और मार्कशीट में कुछ और है तो आप मार्कशीट वाला भरना, ना कि आधार कार्ड वाला। यही गलती सभी लोग करते हैं, आपको बिल्कुल नहीं करना, नहीं तो पछताओगे। जो आपका टेंथ का और ट्वेल्थ का जो मार्कशीट है उसमें जो डेट ऑफ बर्थ है वो आप यहाँ पे फिल करना, ठीक है। क्योंकि आधार कार्ड में अगर आपका चेंज है, गलत है, तो उसको आप सुधार सकते हो, लेकिन टेंथ और ट्वेल्थ का अगर चेंज है तो वो सुधार नहीं सकते, वही आपका मान्यता होगा, ठीक है। तो टेंथ और ट्वेल्थ का यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ आपको भरना है। उसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट डोमिसाइल ऑफ छत्तीसगढ़ यहाँ पे सेलेक्ट किया जा रहा है, तो इसको जैसे आप क्लिक करोगे यस आएगा, नो आएगा, इस तरह से ऑप्शन आएगा। तो अगर आप छत्तीसगढ़ के कैंडिडेट हैं तो आप यस को क्लिक करना, और अगर आप छत्तीसगढ़ के नहीं हैं तो नो को करना। और ये वेरी इंपॉर्टेंट है, मैं पहले बता रहा हूँ, ऐसा नहीं है कि आप छत्तीसगढ़ के नहीं हैं फिर भी आप यस कर दोगे। यस करने का मतलब ये है कि आपको वो सर्टिफिकेट बाद में मांगेगा। अगर आप छत्तीसगढ़ के भी हैं और आपके पास डोमिसाइल सर्टिफिकेट नहीं है और अगर आपने यहाँ पे यस कर दिया तो आपका काउंसलिंग तक वो डोमिसाइल सर्टिफिकेट आपका बन जाना चाहिए, मैं पहले बता रहा हूँ। अगर नहीं बनेगा तो आपको अगर लग रहा है कि यहाँ पे सिर्फ ये पूछा जा रहा है कि हम छत्तीसगढ़ के हैं कि नहीं, तो चलो हमने यस कर दिया क्योंकि हम तो छत्तीसगढ़ के हैं और आगे हमको कुछ नहीं करना है, गलत। आगे आपको छत्तीसगढ़ का डोमिसाइल सर्टिफिकेट जमा करना पड़ेगा काउंसलिंग के टाइम, वो मैं आपको बाद में बताऊंगा। और अगर आपने यस करके छोड़ दिया और डोमिसाइल सर्टिफिकेट ही नहीं बनाया तो फिर आगे आपका रिजेक्ट हो जाएगा, क्योंकि यहाँ आपने यस किया था, ठीक है। तो यहाँ पे सोच समझ के यस करना, अगर आपके पास वो सर्टिफिकेट है तो यस करना, ओके। उसके बाद यहाँ पे फैमिली इनकम, आपका इनकम सर्टिफिकेट में पूरा एक साल का जितना इनकम होता है वो आप यहाँ पे नोट करोगे, ठीक है, जितना इनकम होता है। उसके बाद आपको यहाँ पे दो डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, मैंने पहले ही बता दिया था, एक फोटो और दूसरा साइन। इसको आप जेपीजी में स्कैन करके रख लेना, ठीक है। इसको चूज फाइल को आप क्लिक करना तो आपका जो है फोल्डर खुल जाएगा आपके मोबाइल में, आपके लैपटॉप में, और उस फोल्डर से आप चूज कर लेना कौन से फोल्डर में आपका फोटो है, और यहाँ से चूज करना कौन सा आपका साइन है, ठीक है। तो फोटो जब चूज करोगे, फोटो जब चूज करोगे तो यहाँ पे आपका फोटो आ जाएगा, ठीक है। तो इसका मतलब ये नहीं कि फोटो पेस्ट हो गया, यहाँ पे फोटो आएगा। उसके बाद आपको ये अपलोड वाला क्लिक करना है, ये गलती मत करना। और इसको जब चूज करोगे तो आपका साइन यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। इसका मतलब ये नहीं कि साइन अपलोड हो गया। उसके बाद आपको ये अपलोड वाला क्लिक करना है, ये दोनों क्लिक करना है, तब जाके वो यहाँ पे आएगा और अपलोड हो जाएगा, ठीक है। चूज करने के बाद अपलोड करना है, तो देखो यहाँ पे इस तरह से आ जाएगा। ये आप देख रहे हो, ये फोटो है इस तरह से। और फोटो के लिए एक इंस्ट्रक्शन दिया गया है कि फोटो जो है ना इस फॉर्मेट में होना चाहिए, JPEG और PNGL, ठीक है, इन दो फॉर्मेट में होना चाहिए। और इसका जो डाटा होती है वो 40 से 60 केबी के बीच होना चाहिए। इससे ज़्यादा बड़ी है तो इसको आप छोटा कर लेना। अब बहुत सारे सॉफ्टवेयर आते हैं, बहुत सारे ऐप आते हैं, वहाँ से आप छोटा कर सकते हो, और अगर छोटा है तो बड़ा कर सकते हो। 40 से 60 के बीच रखना अनिवार्य है, ठीक है। फोटो साइन आपका इस तरह से यहाँ पे दिख जाएगा, ये साइन दिख जाएगा, ओके। उसके बाद पर्सनल विथ डिसेबिलिटी, इसका मतलब अगर आप विकलांग कोटा से बिलोंग्स करते हैं तो यहाँ पे सेलेक्ट करके यस करना, अदरवाइज आपको क्या करना है, नो करना है। तो जो अगर नहीं है वो नो करना, अगर नो करोगे तो ये ऑप्शन नहीं आएगा, मैं पहले बता रहा हूँ, ये ऑप्शन हट जाएगा। और अगर यस करोगे तो ये ऑप्शन रहेगा। इसमें आपको टाइप ऑफ डिसेबिलिटी देना, किस प्रकार का विकलांग है, मतलब हैंडी हैंडीकैप जो है वो हैंड से है, लेग से है, आइज से, कहाँ से, वो आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है। अगर आप नो करोगे तो आपको नहीं सेलेक्ट करना, ये ऑप्शन ही हट जाएगा आपका, ठीक है। तो नो कर देना, हट जाएगा। उसके बाद अन्य जानकारी में आप यहाँ पे क्या दोगे, तो नेशनलिटी, इसको सेलेक्ट करोगे तो आपका सबसे पहले आएगा इंडियन, ठीक है, तो आपको इंडियन यहाँ पे चूज करना है। कैटेगरी यहाँ पे आएगा you are, O B C, उसमें भी B C one, B C two, इस तरह से आएगा, एस सी, एस टी, तो जो भी कैटेगरी आपका है उसको आप यहाँ चूज करोगे। और यहाँ भी ध्यान देना है कि अगर यहाँ पे आप जनरल के अलावा कुछ कैटेगरी चूज करते हो तो इसका मतलब ये नहीं कि आप ओबीसी हो तो ओबीसी चूज करोगे, आपको पास वो सर्टिफिकेट होना चाहिए। मैं बार बार बोल रहा हूँ, ये गलती बिल्कुल मत करना। आपने लगा दिया एससी, ठीक है, क्योंकि आप एससी हो, आपने एससी लगा दिया और आराम से एग्जाम दे दिया और एकदम बिंदास हो, लेकिन जब काउंसलिंग के टाइम जाओगे तो वो ये फॉर्म देखेगा आपने क्या भरा था, एससी भरा था, तो आपसे बोलेगा एससी का सर्टिफिकेट दिखाओ, ठीक है। तो आपके पास अगर नहीं है तो बना लेना, टाइम मिल जाएगा बनाने का। उसके बाद यहाँ पे आपको जिला, जिस जिला से आप, जिस डिस्ट्रिक्ट से आप बिलोंग्स करते हो उसको सेलेक्ट करके डालना है। जब सेलेक्ट ऑप्शन क्लिक करोगे तो छत्तीसगढ़ के सारे जिला खुल जाएंगे, उसमें से जो आपका होगा वो आप यहाँ पे सेलेक्ट कर देना। उसके बाद ये वाला सेलेक्ट करोगे तो आपके सामने वैवाहिक स्थिति आएगा, मतलब आप मैरिड हैं, नन मैरिड है, ठीक है, सिंगल है, वो आपका ऑप्शन आएगा, अपने हिसाब से ये डाल देना है, ठीक है। मैरिड है उसका भी कुछ बेनिफिट होता है, वो आपको बाद में पता चलेगा एग्जाम सेंटर के टाइम, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे एक ईमेल आईडी मांगा जाएगा, ठीक है। ईमेल आईडी जो है वो ऑप्शनल है, देखो यहाँ पे कोई स्टार नहीं है ना, हाँ कोई स्टार नहीं है, ऑप्शनल है। तो यहाँ पे ईमेल आईडी ऑप्शनल है, लेकिन आप सभी ईमेल आईडी ज़रूर दें और वही ईमेल आईडी दें जिनका पासवर्ड आपको पता हो, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे इन्फॉर्मेशन होते हैं। जब एडमिट कार्ड आता है, ये आता है, तब ईमेल आईडी में इन्फॉर्म किया जाता है, तो ईमेल आईडी ज़रूर दें, छोड़े मत, ठीक है। नहीं है तो आप बनवा लें। उसके बाद आपको एड्रेस भरना है, house number, street, city name, ठीक है, ये सब आपको भरना है। और यहाँ पे राज्य सेलेक्ट करना है और यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है, ये सब सेलेक्ट करने दे देगा, आपको लिखने की जरूरत नहीं है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना पिन कोड डालना है, ठीक है। उसके बाद ये वाला जो कैप्चा है ना, इसको टिक कर देना है इस तरह से। अगर ये टिक कर दोगे तो ये जितना भी आपने एड्रेस भरा वही एड्रेस आपका नीचे वाले कॉलम में कॉपी हो जाएगा, देख लो परमानेंट एड्रेस में, परमानेंट एड्रेस में कॉपी हो जाएगा। और टिक वो लोग ना करें जिनका दोनों ही एड्रेस अलग है, मतलब ये आपका परमानेंट एड्रेस मतलब आपके फादर जो है कहीं दूसरे जगह पे जॉब करते हैं तो आप दूसरे जगह पे रहते हो तो वो एड्रेस यहाँ पे भराएगा, और ये पहला वाला जो एड्रेस है वो आपके जो घर का एड्रेस है वो भराएगा, ठीक है। अगर आप दो अलग-अलग जगह पे बिलोंग्स करते तो दो अलग-अलग भरना, और अगर आप वहीं पे रहते जहाँ आप स्टार्टिंग से रह रहे हैं तो आप इस बॉक्स को टिक कर देना, तो जितना भी ऊपर आपने भरा तो वो नीचे ऑटोमेटिक आपका कॉपी पेस्ट हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद और कुछ नहीं करना है, यहाँ पे जो घोषणा है इसको आपको टिक लगा देना, I agree, ठीक है, ये आप पढ़ सकते हो, ये घोषणा I agree कर देना। और यहाँ पे एक कैप्चा दिखेगा इस तरह से, टू एफ थ्री एक्स, इस तरह से कुछ कैप्चा दिखेगा। जो जो दिखेगा जैसा जैसा बड़ा अक्षर में छोटा अक्षर में, वही यहाँ पे आपको भर देना है, टू एफ थ्री एक्स इस तरह से आपको भर देना है, ठीक है, पूरा वैसे ही। और उसके बाद यहाँ पे सबमिट ऑप्शन है, इसको आपको सबमिट कर देना है, तो आपका बेसिक रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएगा। तो यहाँ तक कोई भी डाउट है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो, मैंने कंप्लीट बता दिया कैसे बेसिक रजिस्ट्रेशन करना है, ओके के लिए, ठीक है। अब आपके पास बहुत ही कम टाइम है, तो आप अगर अभी इस कोर्स के साथ जुड़ते हो तो आपको पहले ही 130 क्लासेस मिल जाएगी, ठीक है, ठीक है। और अभी से एग्जाम तक कंटिन्यूअसली क्लासेस चलेगी। तो अगर आप सोच रहे हो कि डेढ़ महीने में कैसे होगा, तो डेढ़ महीने में मैं आपका तैयारी करा के दूंगा। आप अभी इस कोर्स को ज्वाइन कर लीजिए, ये कोर्स आपको हमारे ऐप में मिलेगी और इसकी फ़ी है 499 में, ठीक है। छत्तीसगढ़ की नर्सिंग की तैयारी पूरे यूट्यूब में कोई भी इस प्राइस में नहीं करा पाएगा, क्योंकि हमारा जो मोटिव है वो मैक्सिमम गरीब बच्चों को पढ़ाना होता है, इसलिए हमने इतना कम फी रखा है, ठीक है।
दूसरा ऑप्शन ये है कि आपके लिए मैंने दस हज़ार ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस का एक क्वेश्चंस बैंक बना के रखा पहले से, ठीक है। इसमें आपको all subject nursing, aptitude, physics, chemistry, biology और इंग्लिश सभी को डाल दिया गया है। दस हज़ार क्वेश्चन समझ रहे हो, अगर आप इस दस हज़ार क्वेश्चंस को डेढ़ महीने में पढ़ के ख़त्म कर देते हो तो गारंटी है कि एक भी क्वेश्चंस बाहर नहीं जाएगा। इसकी भी एक नाम मात्र प्राइस है एक सौ निन्यानवे रुपये में, हिंदी इंग्लिश दोनों ही भाषा में मिल जाएगी और इससे बाहर एक भी प्रश्न नहीं पूछेगा। यह भी आपको कहाँ मिलेगा, हमारे ऐप में मिलेगा, ठीक है। और ऐप का लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, सभी लोग जाओ जुड़ जाओ। और एक बेनिफिट की बात मैं बता रहा हूं कि आपके पास बहुत ही कम टाइम है, तो आप ये कोर्स और ये Pdf दोनों ही ले लो, क्योंकि आपको दोनों की अब जरूरत है, ठीक है। दोनों ही ले लो, कुछ प्राइस नहीं है, आपका सिलेक्शन हो जाएगा गवर्नमेंट में ना, तो उसके सामने ये 500 और ये 200 टोटल 700 की कोर्स है, जो कि बहुत सस्ती है, ठीक है। एक बार सिलेक्शन हो गया ना तो लाखों रुपए बच जाएंगे। अगर आप प्राइवेट जाओगे ना, एक नंबर भी अगर कम हो गया और जिसकी वजह से गवर्नमेंट होते होते चूक गया, आपको प्राइवेट मिल गया ना, तो कम से कम छः लाख रुपए सात लाख रुपए आपके लग जाएंगे। तो सात लाख बचा देगा सिर्फ ये सात सौ रुपये। तो अब अपने लाइफ के साथ मत खेलो, फटाफट जाओ ऐप को डाउनलोड करो। प्ले स्टोर में सर्च करना Study Medium, आपको ऐप दिख जाएगी, या फिर लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। और अधिक जानकारी के लिए ये आपको हेल्पलाइन नंबर दिख रही है, इस नंबर पे कांटेक्ट करें, व्हाट्सअप करें, या फिर डायरेक्ट इसमें कांटेक्ट करके ये Pdf आप मंगा लें। जो भी आपको अच्छा लग रहा है फटाफट करो, लेकिन पढ़ाई पे लग जाओ, ठीक है। मेरा मोटिव यही है कि आप कुछ भी करो, बस सिलेक्शन ले लो। गवर्नमेंट में आपका अगर सीट मिल जाएगा ना तो आपसे ज़्यादा खुशी हमें होगी, ठीक है। इसकी क्लासेस हम लोग कंटिन्यूसली चैनल पर चला रहे हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, आपको प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा। Live Class चल रही है, वो भी आप अटेंड कीजिए। और कोई भी अपडेट आएगी सबसे पहले हमारे इस चैनल में मिलेगी, ऑथेंटिक मिलेगी और रियल जानकारी मिलेगी। इसके लिए चैनल को SUBSCRIBE करके रख लीजिएगा। वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक कीजिए, सभी के साथ शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।